सनसनीखेज खबर है और इस ऐसा हम तो कहेंगे ना हो। आप इन दो मासूम बच्चों को देखिए, कितने प्यारे, कितने हंसते मुस्कुराते, कितने अच्छे लग रहे हैं। एक माँ के लिए इन दो बच्चों की क्या अहमियत होगी आप समझ सकते हैं, कितनी कीमती होंगे ये बच्चे। जो एक माँ वैसे भी कहा जाता है भगवान का रूप होती है और उसके लिए वो सब कष्ट सह जाती है, लेकिन अपने बच्चों को किसी तरह की तकलीफ नहीं देना चाहती। लेकिन ये यूपी है और ये कलयुग है और यहाँ पर मेरठ में एक ऐसी माँ हुई जिसने अवैध संबंधों में, हम आपका उसका वीडियो भी दिखाएंगे, आप देखें, देखिए किस इस उम्र में उसको इसका ऐसा भूत चढ़ा कि बेदर्दी से उसने अपने दोनों बच्चों, मासूम बच्चों की हत्या कर दी। उसके बाद उनकी लाश को नहर में फेंक दिया और जो कहते हैं ना खतरनाक दिमाग इतना कि पति को फ़ोन करके बोला कि बच्चे कहीं गायब हो गए हैं। उसके साथ पति के साथ पुलिस में भी गई, वहाँ रिपोर्ट दर्ज कराई कि मेरे बच्चे नहीं मिल रहे। और जब भांडा फोड़ हुआ तब सब लोग सन्न रह गए। हम इस खबर की डिटेल आपको बता देते हैं, ये कहाँ की घटना है। मेरठ में बुधवार को एक मां ने, जो मेरठ की एक घटना है, यहाँ पर बुधवार को एक मां ने प्रेमी के साथ मिलकर बेटा बेटी की हत्या कर दी। दो प्यारे से मासूम बच्चे 10 और 6 साल के, बेटा जो था 10 साल का था, वहीं बेटी जो थी 6 साल की थी। दोनों ने पहले बच्चे के देखिए बेदर्दी की इंतहा देखिए, दोनों ने जो अपने प्रेमी के साथ मिलकर हत्या की थी, दोनों ने पहले बच्चों के हाथ पैर बांधकर बेड के बॉक्स में बंद कर दिया। जब दोनों बच्चे सांस नहीं लेने और तड़पने लगे, हालत उनकी बिगड़ने लगी, तो उन्हें नशे का इंजेक्शन दिया। इसके बाद उनकी गला दबाकर बेदर्दी से हत्या की। फिर प्रेमी ने शव को कार की डिग्गी में रखकर 25 किलोमीटर दूर जाकर गंग नहर में फेंक दिया। इसके बाद बच्चे, साजिश कहते हैं ना, शैतान का दिमाग, माँ बच्चे को ले, जो पति को दिलाने के लिए कि बच्चे कहीं गायब हो गए पता नहीं क्या है, उसके साथ पुलिस स्टेशन गए। अब पूरी कहानी सुनिए। महिला निशा खैरनगर गूलर गली की रहने वाली है, ये मेरठ जिले का मामला है। खैरनगर गूलर गली की रहने वाली है। इसके पति शाहिद बेग लाल कुर्ती पैठ में जूते की दुकान में काम करते हैं। निशा बुधवार शाम घर पर अकेली थी। उसने ट्यूशन टीचर, जो इस बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने आला आता था सलमान, उसको घर से आना मना कर दिया कि आज बच्चे पढ़ने का मन नहीं है, आप मत आओ। जो बच बेटी थी मेराब 10 साल की थी, सेंट जोन्स स्कूल में पढ़ती थी, तीसरी क्लास की छात्रा थी। वहीं माफ़ करना, बेटा मेराब 10 साल का था, बेटी जो कोनन थी वो 6 साल की थी, वो सेकंड क्लास में पढ़ती थी। दोनों बच्चे प्यारे, अच्छा खुशा हंसा खुशा। आप देख सकते हैं ये जो ग्रीन सूट में आपको महिला दिख रही है पुलिस वालों के बगल में बैठी, यही है इन बच्चों की माँ। निशा ने बुधवार शाम को पति को फोन कर बताया कि मैं घर के अंदर काम कर रही थी, लेकिन तभी बच्चे नहीं दिख रहे हैं।
अचानक ऐसे डर के फ़ोन किया कि हम काम कर रहे थे और बच्चे मुझे दिखने नहीं, आवाज़ नहीं आ रही। पति को जैसे, पति बेचारा काम में जो बिजी था, जैसे उसको ये पता चला कि बच्चे नहीं मिल रहे हैं, तुरंत अपना काम धंधा छोड़कर वो घर की तरफ भागा। वहाँ पहुंचा, आसपास के मोहल्ले मोहल्ले खंगाले, कहीं बच्चे नहीं मिले। इसके बाद उसने पति पत्नी निशा के साथ वो दिल्ली गेट थाना पहुंचा। यहाँ पर उसने बच्चों की मिसिंग कंप्लेंट दर्ज कराई। पति बदहवास हुआ जा रहा कि छोटे छोटे बच्चे हैं, दस साल का बेटा, छः साल की बच्ची कहाँ चली गई, कहीं कुछ अनहोनी ना हो जाए, कहीं कुछ ना हो जाए। माँ जो सब कुछ जानती थी वो शैतान की बुद्ध बनी उस पति के साथ चल रही थी, ड्रामा कर रही थी, रो रही थी, चीख रही थी, चिल्ला रही थी, लेकिन जो करने वाली है वही थी। शिकायत दर्ज होने के बाद पुलिस ने दस टीमें लगाई। यहां पर भी पुलिस सतर्क हुई, तुरंत लगा कि दो बच्चों का मामला है, ढूंढना जरूरी है, इसलिए दस टीमें लगाई बच्चों की तलाश में। पुलिस ने सबसे पहले, चूंकि मां अकेली थी, कोई नहीं था, तो बच्चे गायब हुए। बच्चे, दो बच्चे हैं, अगर एकदम से गायब होंगे तो ये बात होती है कि भाई कैसे आपको अंदाजा नहीं लगा, आप इतनी देर बाद बच्चे दोपहर से गायब हो रहे हैं और आपने शाम को जाके इत्तला की। तो पुलिस ने सबसे पहले मां से पूछताछ करना शुरू किया, पिता से भी पूछताछ की। पिता ने बताया वो दुकान पे था, वो बाकायदा उसकी चीज का सीसीटीवी चेक किया गया तो पता चला कि हाँ भाई पिता तो दुकान में था। मां से पूछताछ शुरू की तो मां का बार बार बयान कुछ गोलमोल लगा। पुलिस को यह शक हुआ कि कहीं ना कहीं कुछ इसमें गड़बड़ है। पुलिस को एक तो सबसे पहले शक हुआ कि जो बयान दे रही उसके हिसाब से बच्चे बहुत पहले गायब थे, लेकिन इसने अपने पति को जो इन्फॉर्म किया वो काफी देर बाद किया, ऐसा क्यों? लिहाजा पुलिस ने कॉल डिटेल निकालना शुरू की, मोबाइल कॉल डिटेल चेक की तो इस दौरान जो ये मां निशा थी, इसके फोन से इलाके के पूर्व पार्षद साउथ का नंबर मिला। पता चला कि जिस दिन ये बच्चे गायब हुए, यानी कल की घटना, तब इस नंबर पे कई बार बात की गई। पुलिस को अफेयर का शक हुआ। पुलिस ने निशा को थाने में बुलाया और सख्ती से पूछताछ की। पुलिस ने एक गोली दी, पहले धोखा नहीं कहते हैं ना, जाल जाल में फंसाने के लिए। पुलिस ने कहा कि सीसीटीवी में सारी कहानी खुल गई है, हमको पता लग गया है कि तुम ही बच्चों की हत्या में शामिल हो और सच बता दो, अब तुम बच नहीं सकती। लिहाजा जो निशा थी वो घबरा गई, उसने दोनों बच्चों की हत्या की बात कबूल की। इसके बाद पुलिस ने साउथ फैजी को भी उठाकर लाई और थाने में जहां दो डंडे मारे, उसने भी सच कबूल दिया। उसने बताया कि हाँ, हम शामिल थे इस हत्याकांड में। निशा ने अब क्यों हत्या की सबसे बड़ी वजह थी, सब कुछ अच्छा है, सब घर परिवार अच्छा चल रहा था, तो हत्या की वजह क्या है? अच्छा, अच्छे क्लास में, अच्छे स्कूलों में बच्चों को पढ़ाया जा रहा था, बीबी भी खुश थी। देखिए आप देखिए, सेहत से ही पता चल रहा है कितना हुआ है। निशा ने पुलिस को बताया कि चार साल पहले जो साउद था, जो पूर्व पार्षद था, उसके साथ उसकी मुलाकात हुई। तब साउद की जो पत्नी थी वो उसे छोड़ चुकी थी। वो साउद जो था माँ बाप का इकलौता बेटा था, पूर्व पार्षद था, तो पैसे में संपन्न था। लिहाजा जो निशा थी उसको साउथ से और उसके पैसे से प्यार हो गया। उसे लगा कि इसके साथ रहेंगे तो ज़िंदगी ज़्यादा ऐश से गुजरेगी। हर कहीं कहते नहीं पैसा सब कुछ करा देता है, तो वही कि हाँ भी कहानी हुई। और इसके बाद वो दोनों धीरे धीरे नज़दीक आते चले गए। अगली अगली बात हुई, पति जूता फैक्ट्री और बच्चों के स्कूल जाने के बाद साउथ अक्सर, ये जब कहानी घटना खुलासा हुआ तो ये भी पता चला कि जब पति काम पे चला जाता था, बच्चे स्कूल चले जाते थे, तो साउद किसी न किसी के बहाने घर आ जाता थे। मोहल्ले के दो लड़के ये बात जानते थे, लिहाजा साउद बाकायदा दोनों को पैसा देता था अपना मुंह बंद रखने के लिए। लिहाजा जब ये सब चल रहा था तो कब तक चोरी छुपे मिलते, लेकिन लिहाजा निशा ने यह किया कि ऐसा करते हैं कि अब हम लोग शादी कर लेते हैं। लेकिन जो दो बच्चे थे वो कहीं ना कहीं निशा को अखर रहे थे, उसको लगा था ये बच्चे रहेंगे तो शादी करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए उन्होंने इन दोनों बच्चों की हत्या का प्लान बनाया। प्लान इतना खतरनाक कि दिल दहल जाए। फिर ये हुआ कि अब हत्या का प्लान गया, लिहाजा जब पति काम पे गया तब इसने साउथ को बुलाया और दोनों बच्चों की पहले बुरी तरीके से मारा पीटा और इनको एक बेड बॉक्स में बंद कर दिया दोनों बच्चों को। बच्चे जब सांस न मिले, घबराहट की वजह से घबराने लगे, जब बच्चों की हालत बिगड़ने लगी तब उसने इन्हें नशे के इंजेक्शन दिए। जब बच्चे बेसुध हो गए तो गला दबाकर इनकी हत्या कर दी। इसके बाद जो साउथ था वो इन दोनों बच्चों को किसी तरह से कार में डेड बॉडीज़ को रखता है और जाके गंगा नहर में फेंक देता है। अब पता चला है पुलिस ने दोनों बच्चों की लाश को बरामद कर लिया है। इस मामले में जो अधिकारी थे, पुलिस अधिकारी, उनका क्या कहना था वो हम आपको सुना देते हैं कि उन्होंने इस मामले में क्या कहा, किस तरह से घटना खुलासा हुआ।
क्षेत्राधिकारी कोतवाली के नेतृत्व में सारी टीमों को लगाया गया। टीम के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस, मुखबिरी, सीसीटीवी फुटेज की हेल्प से 24 घंटे के अंदर पूरे घटनाक्रम का ये खुलासा किया है। पूरे खुलासे में ये निकल के आया है कि इस पूरे घटनाक्रम के पीछे मूल षड्यंत्रकारी इन बच्चों की मां और स्थानीय निवर्तमान पार्षद सऊद, ये दोनों लोगों की भूमिका मुख्य रूप से प्रकाश में आई है। ये दोनों पिछले कई साल से एक दूसरे के संपर्क में थे और इनके द्वारा संबंध होने की बात भी स्वीकार की गई है। महिला के विषय में ये बताया गया है कि ये तंत्र मंत्र का भी काम करती है। उसके द्वारा अपने पड़ोस की महिलाओं को और उनके परिवार के सदस्यों को यह कह के शामिल किया गया कि यदि वो लोग इसमें सहयोग नहीं करेंगे तो उनके परिवार पे आने वाले समय में विपत्ति आएगी, जिसमें उनके बच्चों की।